चौदह सुपर हीरो चाँद पर मिलते हैं एक गुप्त मिशन के लिए। क्या बात है। उसमें से तीन लोग खलनायक हैं, ओफो, जो बहरूपिये बनकर आए हुए हैं। कुल कितने असली सुपर हीरो हैं? तो मैं चाहती हूं कि आप इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करें और इस बात का पता खुद से लगाने की कोशिश करें। तो हमारे पास कुल कितने असली सुपर हीरो हैं ये पता लगाने के लिए चलिए पहले हमें यहाँ जो कुछ भी दे रखा है उसे साफ-साफ लिख लेते हैं। हमें दे रखा है कि कुल चौदह लोग मिलते हैं चांद पर और इन चौदह लोगों में से कुछ लोग खलनायक निकल जाते हैं। हमें दे रखा है कि इन चौदह में से तीन लोग जो हैं ये खलनायक निकल गए हैं, ये अच्छे लोग नहीं हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारे जितने भी बाकी बचे हुए लोग होंगे वो दरअसल हमारे सुपर हीरो होंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि चौदह में से अगर तीन लोग हमारे खलनायक हैं तो हमारे जितने भी और बचे हुए लोग हैं वो हमारे सुपर हीरो होने चाहिए। इसी बात को कहने का दूसरा तरीका है कि अगर हम इस तीन को और कुल सुपर हीरोज की संख्या को जोड़ दें आपस में तो हमें कुल चौदह लोग मिल जाने चाहिए चांद पे। तो चलिए ऐसा करते हैं, हम कह सकते हैं कि अगर हम तीन में जोड़ देते हैं सुपर हीरोज़ की कुल संख्या, जो कि अभी मालूम नहीं है हमें कि कितनी है, तो ये बराबर होनी चाहिए चौदह के। तीन प्लस ये क्वेश्चन मार्क ये चौदह के बराबर होता है। और इसी बात को लिखने का दूसरा तरीका है कि अगर हम चौदह में से घटा देते हैं तीन को, अगर हम चौदह में से तीन घटा दें तो हमें हमारा ये जो क्वेश्चन मार्क है ये वापस मिल जाना चाहिए। और ये बात हम कैसे कह सकते हैं? अगर हम कुल लोगों में से तीन खलनायक घटा दें तो हमारे पास सिर्फ सुपर हीरोज ही तो बचेंगे। तो ये कितना होगा? तो चौदह में से अगर हम लोग एक घटाते हैं तो हमें मिलता है तेरह, चौदह में से दो घटाने पे हमें मिलता है बारह और चौदह में से तीन घटाने पे हमें ग्यारह मिल जाता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि हमारा ये जो क्वेश्चन मार्क था ये दरअसल ग्यारह के बराबर है। यानी कि कुल ग्यारह असली सुपर हीरो हैं चांद पर इस समय। तो चलिए इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं और एक सवाल और लगाते हैं। अब हमें दे रखा है कि एक सुनसान महल में कुछ राक्षस रहते हैं। उनमें से नौ राक्षसों के पास सींग है और पांच के पास पूंछ है। महल में कुल कितने राक्षस हैं? तो हमें ये पता लगाना है कि अगर कुल राक्षसों में से नौ के पास सींगे हैं और पांच के पास पूंछ है तो कुल कितने राक्षस हैं महल में। और हमेशा की तरह इस वीडियो को पॉज करिए और इसका पता खुद से लगाइए।
तो चलिए अब इसे साथ में करते हैं। हमें पता लगाना है कुल राक्षसों की संख्या का, और हमें पता है कि कुल राक्षस जो हैं हमारे, उनमें से नौ के पास है सींगे। हमारे कुल राक्षसों में जो नौ राक्षस हैं इनके पास सींग है और पांच के पास है पूंछ। तो कुल राक्षसों की अगर हम बात करें तो नौ के पास सींग और पांच के पास पूंछ, यानी कि अगर हम सींग वाले राक्षसों और पूंछ वाले राक्षसों की कुल संख्या को जोड़ देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कुल राक्षस थे कितने। इसे हम ऐसे लिख सकते हैं कि अगर हम नौ में जोड़ देते हैं, अपने सींग वाले राक्षसों में जोड़ देते हैं पूंछ वाले राक्षसों को, तो हमें हमारे कुल राक्षसों की संख्या का पता लग जाएगा। तो नौ और पाँच कितना होता है? ये तो हम जानते हैं कि ये चौदह के बराबर होता है। और अगर आपको याद नहीं है ये, तो आप ऐसे सोच सकते हैं कि नौ और एक अगर हम जोड़ें तो हमें दस मिलेगा, नौ में दो जोड़ने पे हमें ग्यारह मिलेगा, नौ में तीन जोड़ने पे बारह, नौ में चार जोड़ने पे तेरह और नौ में पाँच जोड़ने पे हमें मिल जाएगा चौदह। यानी कि राक्षसों की कुल संख्या है चौदह के बराबर। महल में हमारे जो हैं चौदह राक्षस हैं।